So my dear friend, welcome है एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का mk support चैनल में। एंड सबसे पहले आज आप सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपने plcu Classic को अल्टीमा में स्वैप करेंगे। देन माय डियर फ्रेंड, चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे आप स्वैप करेंगे। तो सबसे पहले मैं अपना Coinsbit को ओपन कर रहा हूँ और Coinsbit पर चेक करते हैं कि कितना आपके पास या फिर मेरे पास plcu Classic है, क्योंकि सबसे पहले ये चेक करना बहुत ही नेसेसरी है। एंड जितना आपके पास plcu Classic है उसके अकॉर्डिंग आप क्लासिक को अल्टीमा में स्वैप करेंगे फाइव ईयर के लिए। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप कि स्टार्ट ट्रेडिंग नाउ, एंड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है थ्री लाइन, तो इस लाइन पर क्लिक करना होगा। डायरेक्ट यहाँ से जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको यूज़र देखने को मिल जाता है, वॉलेट देखने को मिल जाता है एंड ऑर्डर देखने को मिल जाता है, बाई क्रिप्टो। तो सबसे पहले यूज़र के जस्ट नीचे वॉलेट है, इस पर क्लिक करना होगा। एंड जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको बैलेंस देखने को मिलेगा, तो बैलेंस पर क्लिक करना होगा। एंड जैसे आप यहाँ पर बैलेंस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपको अगला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। सो माय डियर फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे बैलेंस पर आप क्लिक करेंगे तो वॉलेट देखने को मिल जाएगा, डिपॉजिट देखने को मिल जाएगा, विड्रॉल देखने को मिल जाएगा। ये तीन ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप किसी भी करेंसी को डिपॉजिट कर सकते हैं, डिपॉजिट एड्रेस यहाँ से ले सकते हैं कोई भी करेंसी का, एंड विड्रॉल कर सकते हैं। यानी कि अगर दूसरे एक्सचेंज से, बाइनेंस से यहाँ पर आपको अगर ये डॉलर सेंड करना है तो डिपॉजिट में जाएंगे, और अगर यूएसडीटी लाना है यहाँ पे Coinsbit में तो यूएसडीटी टीआरसी ट्वेंटी सेलेक्ट करेंगे। एंड सबसे पहले यहाँ से मैं अब चेक कर लेता हूँ कि मेरे पास plcu Classic कितना है और कितना यहाँ से स्वैप करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि plcu Classic यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर zero point zero one two one zero five three nine Classic यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से हम लोग छोटी से जो अपना plcuc है यानी कि क्लासिक है इसको स्वैप करेंगे। plcuc का मतलब plcu Classic होता है। तो चलिए यहाँ से हम लोग स्वैप करेंगे। एंड सबसे पहले अपने डैशबोर्ड को ओपन करना होगा। तो डैशबोर्ड को ओपन करते हैं। सबसे पहले जाएंगे गूगल क्रोम को ओपन करेंगे और जैसे गूगल क्रोम को ओपन करेंगे तो यहाँ से कुछ पहले से टैब खुला है, इसको मैं अभी क्लोज करता हूँ। एंड <clears throat> अगेन यहाँ से मैं अपना डैशबोर्ड को ओपन करूँगा और वहाँ से मैं आपको दिखाऊँगा कि कैसे स्वैप किया जाता है, क्योंकि स्वैप करेंगे आप तो यहाँ से आपका पाँच साल का जो जर्नी है आपका स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले मैं आपको अपना डैशबोर्ड ओपन करके डैशबोर्ड ये देख पा रहे हैं कि मेरा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। प्लाटिन पासपोर्ट ये डबल लाइन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप अपना email ID and password and Google authenticator पर जो ओटीपी आएगा आपको पेस्ट कर दीजिएगा तो आपका ऐसे डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। एंड डबल लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा platinworld, Ultima farm, Ultima cashback, PLCUX, PLCU Ultima यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यानी PLC Ultima पर जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे PLC Ultima पे तो स्वैपिंग यहीं से करना है। तो देख पा रहे हैं पहले मैं यहाँ पर स्वैप किया हूँ तो यहाँ पर मेरा अल्टीमा दिखा रहा है। जैसे मैं पे आउट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ से मैं पे आउट भी ले सकता हूँ अपना। यहाँ पर मेरे को जिस भी एक्सचेंज पर विड्रॉल लेना है तो वहाँ का एड्रेस मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा तो यहाँ से मैं विड्रॉल ले सकता हूँ। यहाँ पर आपका जो फ़ी है, कमीशन फ़ी यानी कि ट्रांसफ़र करते हैं तो बैलेंस नहीं करता है यहाँ पे, यानी कि जीरो फ़ी में आप ट्रांसफ़र कितना भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ से पहले हम लोग को ट्रांसफ़र नहीं करना है, बैक चलते हैं। एंड जैसे आप PLC Ultima पर क्लिक करेंगे तो स्वैपिंग का ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाएगा, swapping PLCU classic to PLC Ultima. तो ये थ्री लाइन आपको देखने को मिल जाएगा आपके अपने डैशबोर्ड पे। जैसे यहाँ पर थ्री लाइन पर आप क्लिक करेंगे तो अगला ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अपना फ़ोटो लगा लीजिएगा, फ़ोटो आप अपने डैशबोर्ड पे जैसे सेट कर लेंगे तो वो आपको पूरा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। And next swapping, swapping units, swapping unit पे आपको क्लिक करना होगा स्वैपिंग करने के लिए। स्वैपिंग यूनिट पर क्लिक करते हैं तो देख पा रहे हैं माय डियर फ्रेंड, यहाँ पर स्वैपिंग यूनिट ओपन हो चुका है। 0.01 ये वाले ऑप्शन को मैं स्वैप करके आपको दिखाने वाला हूँ लाइव। तो लाइव यहाँ से आप देख पाएंगे, यहाँ पर जैसे आप भगाएंगे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा जितना का आपको स्वैप करना होगा। यहाँ पर देखने को मिलेगा zero point five one P L C U, two P L C U, five P L C U, ten P L C U, twenty P L C U, fifty P L C U, hundred P L C U, my god, two hundred P L C U, my god too much, five hundred P L C U, one thousand P L C U, oh my god. अगर आप सोच सकते हैं माय डियर फ्रेंड, एक हज़ार पी एल सी यू यहाँ से स्वैप किया जा सकता है। यानी कि अगर आपके पास एक हज़ार P L C U classic होगा तो आप स्वैप करेंगे तो एक हज़ार आपको अल्टीमा मिलने वाला है। ओ माय गॉड, यहाँ से तो काफ़ी ज़्यादा अर्निंग हो सकता है। कई ऐसे दोस्त हैं जिनके पास इतनी बड़ी अगर क्लासिक होगी तो इतना बड़ा अल्टीमा मिलेगा काफ़ी ज़्यादा मात्रा में। चलिए सबसे पहले मैं आपको छोटा वाला पैकेज को कैसे स्वैप करना है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट नंबर पर यही आता है Swapping यूनिट 0.01 PLCU। इसको स्वैप करते हैं और आपको भी सिखाते हैं कि कैसे स्वैप करना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फाइव ईयर तक वैलिडिटी रहेगा आपका, 0.01 PLCU ही मिलेगा, जितना आप स्वैप करेंगे उतना ही मिलेगा। ये ग्रीन वाले बटन पर क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर मैंने ऑलरेडी क्लिक किया एंड सर्च हो रहा है। तो जैसे क्लिक करेंगे ये ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, order number, transaction will be expired in 23 hours 59 minute 48 second में एक्सपायर हो जाएगा। बट उसके अंडर में हम लोग तो स्वैपिंग कर लेंगे नो डाउट। चलिए यहाँ से देखते हैं, इतना कॉइन 0.01 कॉइन इस यहाँ से आप देख रहे पा रहे हैं, यहाँ पर बटन है, जैसे क्लिक करेंगे कॉपी हो जाएगा। ये एड्रेस है, ये एड्रेस है, इसी एड्रेस पे इतना coin 0.01 PLCU classic send करना है Coinsbit से। तो इस, ये, ये जो एड्रेस है, इस एड्रेस को जब भी आप ट्रांसफ़र करिएगा इस एड्रेस पे तो आपको मिला लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये एड्रेस कॉपी हो जाएगा आपका। तो वंस अगेन मैं इस एड्रेस को कॉपी करता हूँ। ये देखिए मैंने कॉपी किया और ऊपर आपको ये देखने को मिल जाएगा। जितना बार यहाँ पर क्लिक करूँगा ऊपर आ जाएगा ग्रीन कलर में एड्रेस कॉपी। तो मैं कॉपी कर चुका हूँ और बैक करता हूँ और चलता हूँ डायरेक्ट Coinsbit पे।
तो यहाँ से मैं अपना Coinsbit को ओपन किया और यहाँ से अब क्या करना है, विड्रॉल करना है, डिपॉजिट नहीं करना है, विड्रॉल करना है, क्योंकि एड्रेस मैंने कॉपी किया है। यहाँ से मेरे को उस एड्रेस पे विड्रॉल करना है 0.01। विड्रॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिए। ये वाले ऑप्शन पर जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे विड्रॉल पे तो बीटीसी बिटकॉइन लिख के आएगा। ये आई वाले बटन पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे आई वाले बटन पर आप टच करेंगे तो आपको PLCUC ट्रांसफ़र करना है, तो इस बॉक्स में आपको टाइप करना होगा PLCUC, यानी कि PLCUC classic. तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ये P वाला PLCUC यानी PLCU Classic। तो इस पर एक बार जैसे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा कि किस एड्रेस पे आपको सेंड करना है। तो यहाँ पर एड्रेस देखने को मिल जाएगा, कितना अमाउंट सेंड करना है, 0.01, मैक्स नहीं करना है, 0.01, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी मेरे पास सबसे यहाँ पर थोड़ा सा 0.01 से ज़्यादा कॉइन है। तो मैक्स का मतलब ये होता है, मैक्स करूँगा तो टोटल कॉइन यहाँ पर मेरा आ जाएगा। तो मेरे मैं एड्रेस को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। देखिए जैसे फिंगर पर दबा के रखेंगे यहाँ पर बॉक्स में तो पेस्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा। पेस्ट पर क्लिक करेंगे तो ये मेरा एड्रेस आ गया। अब मेरे को यहाँ पर टाइप करना है इस बॉक्स में 0.01। चलिए मैं टाइप कर चुका हूँ 0.01। ये टाइप करके आप, आप अपना Coinsbit को ओपन कर लीजिएगा और जैसे यहाँ पर टाइप करेंगे जितना आपके पास PLCU Classic होगा उतना ही यहाँ पे आप अपना जितना स्वैप करना चाहते हैं उतना ही यहाँ पे डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है। 0.01 और आई सेव वाले बटन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है, टिक मार्क आ जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं minimum withdrawal zero point triple zero one PLCUC, transaction fees zero है यहाँ पर, यानी कि ट्रांजैक्शन फीस नहीं लग रहा है। You will get zero point zero one. आप ट्रांसफ़र कितना कर रहे हैं, zero point zero one classic withdrawal कर रहे हैं यहाँ से स्वैप करने के लिए। तो जैसे मैं विड्रॉल करूँगा यहाँ पर ऊपर में सक्सेसफुल लिख के आएगा। तो चलिए मैं यहाँ से विड्रॉल करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुल लिख के आ गया था। अब मेरे को मेरे ईमेल पे मैसेज आएगा। आप अपना आप जैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो आपके ईमेल पे मैसेज आएगा और यहाँ पर डाल देना है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ईमेल पे मैसेज जब तक नहीं आता है वेट कर लेते हैं। ये देख पा रहे हैं कि ईमेल पे मैसेज आ चुका है। मैं अपना ईमेल को ओपन करके और इस पे कोड को पेस्ट करता हूँ।
तो अपना ईमेल को हम लोग ओपन करते हैं और उसके बाद जीमेल को ओपन करके कोड आ गया है, उसको डाल देते हैं एंड वहाँ से मेरा आप देख पा रहे हैं कि ये मेरा आ चुका है। यहाँ पर जैसे ओपन करेंगे, withdrawal requested, there has been a request to withdrawal a total of zero point zero one P L C U C to an address. Address यहाँ पर आ चुका है और ये वाले ऑप्शन को वेरिफिकेशन कोड को कॉपी करना है। जैसे मैं इसको कॉपी करूँगा, सेलेक्ट करूँगा तो कॉपी आ जाएगा, कॉपी कर लेंगे और फिर मिनिमाइज करके यहाँ पे आज के विड्रॉल कंफर्मेशन जो कोड गया है ईमेल पे, enter your six digit verification code that was sent to your email, यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा उस कोड को। और जैसे मैं पेस्ट करूँगा फिर मेरा गूगल ऑथेंटिकेटर लगा है तो वहाँ से कोड लेके यहाँ पर मेरे को पेस्ट करना होगा। गूगल ऑथेंटिकेटर लगाना बहुत ही नेसेसरी है, वहाँ से आप लगा सकते हैं। ठीक है, मैं अपना गूगल ऑथेंटिकेटर ओपन कर लेता हूँ और वहाँ से जो मेरा Coinsbit पे लगा के रखा हूँ उस कोड को मैं कॉपी कर लिया हूँ और कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। और जैसे मैं पेस्ट करूँगा तो ये ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, देखिए यहाँ पर ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है और मेरा कॉइन वहाँ पे जा चुका है। अब हम चलते हैं डायरेक्ट एड्रेस पे, मिनिमाइज किए, एड्रेस पे आ गए। थोड़ा सा वेट करते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। एंड यहाँ से जैसे सक्सेसफुल होगा तो वो देखने को मिल जाएगा। एंड अभी के डेट से, अभी के टाइम से अभी देखने को मिल जाएगा। बैक भी अगर मैं कर दूंगा या फिर आप भी बैक भी कर देंगे तो वहाँ पर अवेलेबल बैलेंस में विद इन सेकेंड में चले जाता है बैलेंस, फर्स्ट बैलेंस वहाँ पर चले जाता है। तो चलिए चेक करते हैं, वहाँ पर ओपन हो गया होगा, वहाँ से आप चेक कर सकते, वहाँ से आप चेक करके देख सकते हैं कि ये ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन एड्रेस यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपका। तो बैक करते हैं एंड बैक करने के बाद वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अवेलेबल बैलेंस आज का डेट के अनुसार zero point zero one swap जो किए हैं वो देखने को मिल जाएगा। बैक करते हैं और बैक करते हैं तो यहाँ से चेक करते हैं कि आज का डेट का ऑर्डर लग पाया है या नहीं।
एक बार और नीचे जाते हैं, नीचे जाते हैं एंड चेक करते हैं। अभी तक नहीं लगा है, जैसे लग जाएगा बैलेंस आ जाएगा और यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। तो ऐसे आप भी स्वैप कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से। स्वैप करने का प्रोसीजर यहाँ पर आपने देखा कि कैसे स्वैप करेंगे। और अभी जैसे वहाँ से करेंसी ट्रांसफ़र हो चुका है, क्योंकि Coinsbit से थोड़ा सा टाइम लगता है आने में। उसके बाद यहाँ पर मेरा पे आउट भी आ जाएगा फर्स्ट और देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप भी स्वैप कर सकते हैं और स्वैप करके आप अपना फाइव ईयर का जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं।
सो माय डियर फ्रेंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा बैलेंस आ चुका है, यानी सक्सेसफुल स्वैप कंप्लीट हो चुका है। पहले जो था zero point double zero double zero three three था, अभी देखिए फाइव हो चुका है। तो ये प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। एंड यहाँ पर भी देख सकते हैं बैलेंस दिखा रहा है। चलिए अब देखते हैं और चेक करते हैं कि देखिए यहाँ पर देखिए two minute ago start date, यहाँ पर ऑर्डर नंबर भी देखने को मिल जाता है zero point zero one P L C U complete हो चुका है। तो ये चीज़ मेरे को आप तक जो एजुकेशन है ये सेंड करना था, आपको बताना था कि कैसे बहुत ही आसानी तरीके से आप स्वैप कर सकते हैं और यहाँ से सीख सकते हैं कि कैसे स्वैप करना है और आपको अपने जो क्लासिक है उसे अल्टीमा में कैसे कन्वर्ट करना है एंड कन्वर्ट करने के बाद यहाँ से कैसे इनकम लेना है। तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ से बहुत ही इजी तरीके से आप स्वैप करके और आप अपने इनकम को और ज़्यादा आगे लेके जा सकते हैं। तो इस तरीके से स्वैप करना है और स्वैप करके आप कई गुना का इनकम फाइव ईयर तक आप बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जीरो पॉइंट जीरो वन का टू मिनट पहले ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है। फाइव ईयर का जो यहाँ से इनकम मिलेगा वो PLC Ultima के द्वारा स्टार्ट हो चुका है और पहले भी मैंने स्वैप किया है, उसका डेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है एक बीस बारह दो हज़ार सत्ताईस तक ये एक्सपायर एक्सपायरेशन डेट दिखा रहा है। यहाँ पे फाइव ईयर की जर्नी स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो अभी मैंने ऑर्डर कंप्लीट किया है तो पंद्रह एक दो हज़ार तेईस आज का डेट है और ये जैसे शो डिटेल पे मैं क्लिक करूँगा तो पूरा बारह महीना का यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये देखिए पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का मैंने किया तो फर्स्ट वाला zero point double zero double zero one six six P L C U Ultima आ चुका है। जो फर्स्ट जैसे आप स्वैप करेंगे तो फर्स्ट मंथ का आपका क्विकली आ जाता है। बारह मंथ का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे आप स्वैप करेंगे वैसे बहुत ही आसानी तरीके से आप स्वैप कर पाएंगे और आपका पूरा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से स्वैप कीजिए और अपने क्लासिक से अल्टीमा बनाइए और इनकम ज़्यादा से ज़्यादा लेने के लिए रेडी हो जाइए, क्योंकि अभी आपको बहुत बड़ा अपडेट बहुत जल्द मिलने वाला है। अल्टीमा एक लाख डॉलर पे अभी जाएगा दिसंबर से और ट्रॉन ब्लॉकचेन पर, और वहाँ से आप काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ से पे आउट लेंगे। टोटल आपका जितना भी अल्टीमा मिलेगा पीएलसी अल्टीमा यहाँ पर अवेलेबल बैलेंस में आएगा और यहीं से पे आउट आपको मिलेगा। So my dear friend, big project, big income, Platinworld, the time is super duper now. Ultima, the time is super duper now. Thank you so much.